शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें के लाएक。 झाल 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 यह क्या है? कॉलिनी का एरिया इतना कम कर दिया? मिस्टर्शर्मा मजदूरों के लिए कॉलिनी बना के हम उन पर कोई इसान नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमारे कारोबार की जड़ जड़ में उन्हीं का बाहरा हुआ हुआ पसीना आपको मिलेगा! वो तो ठीक है मिस्टर सहाय मगर मजदूरों को रहने की इतनी बड़ी जगा है तो मजदूर इंसान नहीं है क्या इस प्रोजेक्ट के लिए जितना एरिया हमने डिसाइड किया है बिल्कुल उतना ही रहेगा मिस्टर शर्मा आप खुद सोचिए कि एक छोटे छोटे तंग कमरे में पांच लोगों के परिवार रह सकेंगे मगर आपके पार्टनर्स मिस्टर सूद और मिस्टर राना का कहना है उनके मशवरों को आप अपने तक महदूद रखें शमझें? ओके सर सर आपको फोन हलो सहाई ओ हलो वालरी येस मीटिंग? नो वालरी इंपॉसिबल आज तो हम आपकी मीटिंग पर आई ही नहीं सकते क्योंकि आज हमें किसी और से मिलना है एक बहुत खास अपॉइंटमेंट है और अकर हम वहां नहीं पहुँचे तो हमारा यकीनन कोर्ट मार्शल हो जाएगा नाम नाम आपको नहीं बताएंगे हम अरे बाबरां तुम अकेले? डाड़ी नहीं आए? जी वह सहाब को किसी जरुरी काम से जाना पड़ा इसलिए नहीं आए अच्छा मुझे रिसीट करने से ज्ञादा जरुरी काम निकलाया उनका पूरी दो सालों बद आई हूं मैं और तुमें भी आने की क्या जरुरी थी? क्या इन दो सालों में इस शहर की सड़के भूल गई हूं मैं? अपने घर का पता भूल गई हूं? कोई नहीं? इस खूल मैं एरपोट से अकेले घर पहुन सकती हूं तुम जाओ यूहू डैडी तुने सोचा कैसे क्या हम नहीं आएंगे सुभा से यही रट नगा रखिये के एरपोट जाना एरपोट जाना तुझे देखने के लिए दिल जो बेकरार ता कमान डैड जूट बोले से बाज आजाईए दरहसल आपको फुरसत नहीं होती आपको अपनी सहत ता ख्याल नहीं हमारी सहत तो आपकी डॉक्टर अंकल से कहीं अची है ओ डैड, be serious यह बीमारी कोई मामुली तो नहीं आपको अपनी हिल्थ का ख्याल रखना चाहिए मगर वर्शा बीटी आप मैं काफी ठीक ठाक हूँ पिछले चार महीने मुझे सिर्फ एक अटाक हुआ है अजी वान यह राइट आल गेड़ डैड हलो अलो अरे वर्शा, तुम कब आई? आसर वेरी आई हूं मिस्टर सेथी अच्छा वर्शा, मैंने इसले फोन किया था कि हमने कल सुवा एक जरूरी मीटिंग रखी है No way, no work कल सारे दिन डैडी मेरे साथ है Have a heart, सेडी साब हम दो सालों बाद मिल रहे हैं अच्छा ठीक है, तो कल शाम को रख लेते हैं हाँ, शाम को, he's all yours Okay, thanks Okay, bye लो, अब यह नई लपेटो अरे यह सहाय का बच्चा तो पहले से ही सत्यवादी हरी चंदर के आउलाद है उपर से वर्षा, उसे भी अभी परसना था लपेटो सहाय को तो अपने तरीके से हम इस प्रपोजल के लिए मना सकते थे मगर वर्षा क्या जाने से है, अब तुम्हें क्या हो गया राना? कुछ बोलोगे? राना जब कोई खिल खिलता है तो मैदान में उतरने से पहले ही उसकी जीत का फैसला हो चुका होता है देखता हूँ यह सहाय अपनी सचाय और एमानदारी के लिए क्या क्रिमत चुकाता है हमारा यह प्रपोजल सहाय को मानना ही होगा लो लो पेटो अरे भाईया तुम्हारा यह परपोजल कहीं हमारी जिंदगी के रास्ते को जेल के मुख्य दवार से न जोड़ दे हां तब भही पैट करना भी नहीं है विस्तस सूथ आप कुछ जादा ही घबरा जाते हैं दौलत की जिस रोशनी को हम प्रेट करना चाहते हैं उसके लिए कुछ इमानदार जिंदग्यों को अंधेरे की क्रिफ में चौकना होगा आप कि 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 झाल झाल यह आप लोग क्या रहे हैं यह तो मेरी समझ में कुछ फेर है या फिर आप लोग मुझे में सरसाय आप जो समझ रहे हैं हम वही कह रहे हैं आज हमारे मुकाबले में मार्केपर हम बहुत सारे पड़क्ट खड़े हो गए हैं अगर हम अपने स्टानिक में थोड़ी से परसंट अफीम या गर्द मिला दें तो हिंदुस्तान के तमाम बच्चों को इसके लट लग जाएगी मतलब ये बच्चे स्टानिक के खुलाम हो जाएगी उसके बाद इस्टानिक के बगएर ना कोई बच्चा सो सकेगा ना कोई बच्चा खा सकेगा बस यही एक जोटी सी बात हम तेनों आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं और बहतर इसी में है कि आप इस बात को अच्छी तरह समझ लें तुम्हारा मतलब है कि हम दवा में जहर मिलाएं तैसों के लिए मासूम बच्चों के जिन्दगी से हम खिलवार करें ऐसा बेहूदा प्रपोजर्स रखने की आप उनको जुर्ण कैसे हुई आखिर इंसानियत के पर तुम कुछ तकादे होते हैं लो लो पेटो मिस्टर सहाई तुम्हारी इंसानियत की जिदोरे से हम बहुत बर उचके कितने लो पेटोगे हैं और कुछ दिन और तुम्हारे कंदों के साथ कंदा में लागर चलेंगे न तो लोगोटिया लग जाएगी हम सब को हां कुछ भी हो मैं तुम लोगों को ऐसा गिनोना काम करने की इजादत नहीं दे सकता यह मत भूले मिस्टर सहाई कि हम आपके बराबर के पार्टनर्स हैं और हमने आपसे राय मागी है इजाज़त नहीं अच्छा तुम भी वाह खूब सिला दे रहे हो तुम मेरे एसानों का तुम्हें अपने बराबर बैटने के ल जिसका आपको पता नचले तब ही तो हम यह प्रपोजर आपके सामझे तो तुम मुझे मुझे मौत के कारभाज की सला दे रहा हो एक प्रपोजर मैं आप लोगों को देता हूं आप लोग के ली गड़ी में कसाई की दुकान क्यों नहीं खोड़ लेते हैं आप लोग कहें तो म्यूनिस्वल कमिशनर से मैं बात करूँ यगा के लिए बहुत होगी आपका भाचर हमने इस प्रपोजर के लिए आपके ना करने के बात का अंजाम भी सोच रखा है आप लोग बिलावजे वक्त खराब कर रहे हैं आप समझते हैं कि मैं आपकी बात मान कर आपके साथ पाप में भागीदार हो जाओं गलत वहमी है आप लोगों को और इस मामले में आप मुझे कमजोर ना समझीगा अगर मैं आपकी कुम्ली के ग्रेहों को बदल सकता हूं त अब अब कि अब कि अब चाहुआ सब कुछ परेशान निजरार है मंसाराम बात दफापने मूं पे थपड़ मारने कुछी जाता है नजाने कौन सी मन्हूस घड़ी जी मैंने इन तीनों को अपने साथ जोड़ लिया अब बताओना दवाओं के साथ जहर मिलाने की सला दे रहे हैं पैसों के लिए इनसान कितना गिर जाता है खैर एक तरह से अच्छा हुआ कि उन्होंने ये बात मेरे कान में डाल दी मैं बश्चा बोल रही हूं क्या हो रहां मां फैक्ट्री में इतनी देर हो गए अभी तक डाड़ी घर ने लौटे हां ताप जी तो कभी के निकल गया है मैडम कितनी देर हुई काफी टाइम हो गया काफी टाइम हो गया काफ़ के बेंग ने थाग भागध हो एक अबएदा फसरोगां तुम लो तूम यहां? क्या यह है तुम नहीं? दो कर दोडसा फिरी भला कि बढकेाब लिली भी कि अ! छुख जाए चुख चुख टियो दो तेन बच चुके है रात के और डारी का ता पता नहीं है मुझे तो बहुत घब्राद हो रहे हैं मैं क्या करो वर्शा तुम फिकर मत करो हम लोग अभी तुम्हारे पास पहुंच रहे हैं जी जल्दी आएगा कि अब कि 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 अच्छा आइसी आहां अओकी थैंक्यू चौकी तीन और चार की एफायर दो यह सर क्या हो रहा है इंस्पेक्टर आपको कहां से क्या रिपोर्ट मिल रही है जरा हमें भी तो पता चले जैसे मुझे इंफरमेशन मिल जाएगी मैं आप सबको बता दूंगा थाो कोशिश कर रही है कोशिश मत बोलिए इंस्पेक्टर शाहर आप कुछ कर रहे हैं कम से कम इतनी तसलीं दो दीजिए मुझे तो मेरतो कलेज बुग आ रहा है वो डेखिए वह देखिए मैचारी की क्या हालत हो रही है वो मुझे है वो मुझे अपना अपना कंदा कहां गर्देद कंदा हाँ शर्मा आगोपते बोलो अहां येस कहां गोरे बीच के पास आपको मेरे साथ चलना होगा एक लश्की शनाख अकाम जी हुआ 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 मिस वर्शा, मैंने इनकी मेरिकल इग्जामनेशन की रिपॉर्ट देखी है इनको दो बार पहले भी दिल के दोरे पढ़ चुके हैं अब ऐसी हालत में ये कल राइब गाड़ी खुच चला कर निकले थे मिस्टर साय की बीमारी ने ही इनकी जान ली क्यों दॉक्तर? जी हाँ, हो सकता है इनकी मिस्टर स्वाशा, प्रिज एक्स्क्यूस आईए जी हाँ इन भारा गंटों में ये तो लगा ही नहीं कि तुम मेरे पास से इतनी दूर चली गई थी आलाव दाड़, आलाव दूर, बेबी तरक्री की होड में इंसान इंसान भूना क्यूं पूलता जा रहा है पता नहीं किस परेशानी ने नीद उचाड़ करती है मेरी बेटी होती है तो इसे जगर लेता और ठक के सो जाता हूं बहुत यारा रही है झालाव चालाव तु झालाव तु जगर उनाँ के सो जजाई पूए रहा है चल्दाया उचिए खटा रख कहीं का बेश्टा दो से ते रोको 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 रहो ख़र एलो क्यों पहचाना भी नहीं कमाल है रहा हमारी मुलाकात कुई ऐसी वैसी तो थी नि मैंने गलती से तुमारी गाड़ी ठोग दी थी गाड़ी? मेरी गाड़ी? हाँ, यहीं तो है वो गाड़ी तेखो तेखो एक राज कुछ पैसे देना चाहे थे मगर तुमने लेने से इंकार कर दिया था क्यों राज कुमार साथ यादाया कुछ मेरा नम राजा है अफ कोर्स आ नो दाट तुमने खुदी उस दिन अपना नाम बताया था राजा लेकर राज कुमार तुम पर ज्यादा फिट बैठता है प्रिंस चार्मिंग यू नो यह स्कुटर किसका है और किया इधर नो पार्किंग में है वही नहीं यह चलो जलो उठा इसको अरे वो दीखे वो तो मेरा आप यह क्या बोल रहे आप यह वो आप ले गए हाँ बुस्कूट है ना लो पार्किंग में खड़ा था इतना बड़ा बोर्ड लगा है कुछ पड़े लिखे लोग भी ना दिमा से पैदल होते हैं अरे हम भी काम लज गया है चलो अमरे दूसरी मुलाकात के खुशी में एक शांदार होटेल में लंच हो जाए लंच अरे मेरी बात तो सुनिया यह मेरी गाड़ी नी अरे क्या रहे हैं आप कमाल है लड़की मैं हूँ शर्माना मुझे चाहिए और शर्मा तुम रहे हूँ यह लड़ से अरे कंट्री अर्फिक लड़ जब जब देखो तुझे दिल धरके दिल धरके सुलगे बदन कोई शोला भड़के शोला भड़के जब जब देखो तुझे दिल धरके दिल धरके सुलगे बदन कोई शोला भड़के शोला भड़के जब जब देखो तुझे दिल धड़के सुलगे बदन कोई शोला भड़के सुलगे बड़ी बेकरारी है करार दे सब कुछ लेले जारा प्यार दे मेरे दिल बढ़ जिद ना कर दर्द सताए अब रह रह के रह रह के रह रह के जब जब देखो तुझे दिल धड़के दिल धड़के सुलगे बदन कोई शोला भड़के इस्वाशे जब दुम शोला भड़के कढ़े बड़न कोई बड़के कर दो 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 यह दो वाज़के सुन तो जरा कहती है क्या रुतमस्तानी देहके नजर देहके जवानी सुन तो जरा कहती है क्या रुतमस्तानी देहके लजर मेहकी उमर देहके जवानी अब तो गले से लग जा लेने दे बहारों का मजा जाने लगा जाने क्या निशार अगन लगाती है हवा आ मेरी प्यास बुझा इन बाहों में भरके जब जब देखो तो जे दिल धड़के दिल धड़के तो सुलगे बदन कोई शोला भड़के शोला भड़के मेरी बिंदिया मेरा कजरा तुछ से ले जाए तेरा जुमका तेरा जुमका मुझे को बुलाए मेरी बिंदिया मेरा कजरा तुछ से ले जाए तेरा जुमका तेरा जुमका मुझे को बुलाए तुछको पुकार कंगना आउंगी मैं तेरी कंगना जोली में ले जाऊंगा तुछे अपना बनाऊंगा तुछे ला तोड़ो मैं तो कभी तुछ से वादा करेके जब जब देखो तुझे दिल धड़के दिल धड़के सुल के बदल कोई शोला हड़के शोला हड़के पढ़िदे करारी है करार दे, सब कुछ लेले जारा प्यार दे मेरे दिल बर चित Now कर सकाय आब रह रहके रह रहके रह रहके जब जब देखो तुझे दिल धड़के दिल धड़के सुल्गे बदन कोई शॉला भड़के, शॉला हड़के में साब, में साब, में साब, में साब, हांक बज रहे हैं, गाड़ी चलाएए, प्लीज आगे, चलिए उतरिए, तहां ले आएँ आँ, सेंटर में लंच करने, लंच यहां, क्या हुआ, अप्रसल में पैसे रखना भूल गया, कैसे राज कुमार हैं आप, खेर, होता है, होता है, बाइद वे, वाट अबाट माय तोफा, तोफा, कौन सा तोफा, वही, हमारे दूसरी मुलाकात का, तो क्या चाहिए आपको, कुछ भी, जिसमें तुम्हारी यादे चुपी हो, अम, यह गाड़ी कैसे लगते आपको, अच्छी है, तो ले लिजे, ले ले यह निए, अच्छी हैğ, तो ले ले लिजे, बीजे है, वही तो ले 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 निए, यह निएद छिएय ले के ले пошँआ ले लेजी जे है टो का work, अच्क मामा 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 अरे वहाँ नहीं जरह यहां पलट कर दे यह बेरे यह लाला अरे मदू तू और यह गाड़ी किसकी है अरे मामा पहले ही मुलाकात में जैक पॉट लग गया गाड़ी उसने गिफ्ट में दी कैसी रही अरे तो फ्लैट बंगला कैश तो मिलाई होगा न एक तीस पैसे दे दे स्टोव की पिन लानी है भत मामा तुम तो वहीं रहोगे भैंको यह स्टोव यह पिन अब तो हमें इस घट्या जंदगी से बाहर आना है स्टोव को में भेक नहीं सकता वेटी क्योंकि पडोसियों का है वे बागव यह से भागव चला क्या रगाएं गाड़ी तो बहुत अच्छी है मुर्गा कैसा है बहुत अमीर पिल्कुल राजकुमारों देशा अच्छा वेरी गुड तुम्हारा यह राजकुमार कहीं पठ पगड़ी वाला डारी वाला मुछो वाला सरदाजी तो नहीं है दोवेक्न नोडाड़ी नो मुर्ख अच्छा तो यह दे क्लिए और इसे चुराया तेरे अच्छामीं ने आजार आप तोजा रहे हैं छोड़ यार क्या बात है शंकर? मैडम ये कोई तरीका नहीं है पैक्टिक एक वफदार नौकर को दरदर के ठोकरे खाने पर मजबूर करने का 20 साल की वफदारी का ये मुहाफ़ा दे दिया मेरे पिताजी को कौन है आप? आप किसकी बात कर रहे हैं? जी मेरा नाम राजा चंदर प्रकाश्ची का बेटा पिछले 20 साल से मेरे पिताजी इसी फैक्टर में केमिस्ट का काम करते थे ओ शंकर जाओ उन्हें बिना किसी वज़े के यहां से निकाल दिया गया और उनके जमा की हुए फंट से उन्हें एक पैसा तक नहीं मिला बैठो मागर चंदर प्रकाश्ची को फैक्टरी से निकाल देने की कोई वज़े तो होगी? वो आप अपने फैक्टरी के डिरेक्टर्स मिस्टर आना, मिस्टर सेटी और मिस्टर सूच से पुझे देखिये मिमसा मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि पिछले चे मेरों से मेरे पिताजी कोशिश कर रहे है और अब ठक कर घर बैठे अब महरबानी करके उनके पैसे दिलवा दिएगा बस बट अफकॉस चंद्रपकाशी को उनके हग के पैसे जरूर मिलेंगे वैसे भी मैं तुम्हारे पिताजी से मिलना जाहूंगी उन्हें फैक्ट्री से क्यों निकाला गया है यह जाना मेरे लिए बहुत जरूरी है मैंने इस कंपनी की बुनियाद रखी वी देखी वर्षाजी और फिर उसकी तरक्की के लिए साहे साथ की जीत और महिनत भी देखी है मगर राना सूध और सेठी के मिल जाने के बाद इस कंपनी में धनली मज़ गई यह मुझे से कई वफादार लोग बरदाश्ट नहीं कर पा रहे थे हमने बड़े साहब को एक दो बार आगावी किया मगर वो तो उनके भूलेपन का इन तीनों ने बहुत नाजायत फायदा उठाया मैं समझ रही हूं जंदरपकाशी सब समझ रही हूं मुझे इन लोगों पर शक तो शुरू से ही था मगर यह लोग मकारे की इस हद को छो लेंगे यह मुझे पता नहीं था खैर राजा तुम ऐसा करो अपने बाबोजी के सारे पेपिर्स लेकर गहर आजाना और हां अपने सब्सक्राइब भी साथ लाना हो कि जी हुआ है कि आ है कि अ झाल झाल माफ केज़ेगा, मिस्टर राना, मैं आपकी कुरसी पर बैड़ गई आप से हमारे बीच रिष्टों की जबान में बात नहीं होगी क्योंकि यहां मैं आपके लिए आपकी पाटनर, मिस्ट वर्शा सहाए हूँ पस क्योंने क्योंने, यह कुरसी भी तो तुमारी ही है, मगर अभी अभी तुमारे साथ इतना बड़ा हाथसा हुआ है, क्योंने तुम कुछ दिनों के लिए भार चली जाती, थोड़ा सा बदलाव मिलेगा तुमें नहीं, मिस्ट राना, सबसे पहले बदलाव तो मुझे यहां लाना है, इस फैक्टरी में मैं, समझा नहीं फैक्टरी पिछले साथ सालों से नुकसान में चल रही है, पंद्रा करोड का नुकसान दिखाया गया है एक बात और मिस्टर सूथ, आपने जो मार्केट में 20 लाक का माल दिया है, वो ओवेडेट हो चुका है, उसे लोगों की सहत पर बुरा असर हो सकता है, लोग बीमार पड़ सकते हैं, आप फॉर्न डिलर्स को बुल कर उसकी मार्केटिंग रुकवा दीजिए, ये, ये क्या रह ये, वरना आप मुश्किल में बढ़ जाएंगे, मैं बुश्ते हूं कितना कमिशन मिलता है, आपको मिस्टर सेजी से, एक्स्क्यूस मी मिस्टर वर्शा, क्या क्या रही है आप, अगर आप किसी तरह की खलत फैमी है, तो खलत फैमी नहीं ये, मिस्टर सेथी, सब कुछ साफ है, पुरी 25 लाग का नुकसान किया है, आप लोगों ने, और अभी तो मैंने सिर्फ एक महिने का हिसाब किया है, तेके मिस्टर सेथी, मैं भी देखती हूं कि आपके उंचाएं कहां तक है, पॉंप पॉंट नम Hind जांट, पॉंट नम सिर्फान जांट, पोंट नम सिर्फ, मार्केटिगटीररिय मार्केट тоб brit, पॉंट नम सिर्फ, तोटल फैक्तरी अइमट आप्सक्ट The इस बस्ती की हालत कितनी खराब है लोग यहां भूके मर रहा है फेक्टरी वालों ने कोई मुआवजा नहीं दिया इन्लों की नहीं जाती इस इंसान के हाथ की हालत देखिए आप ही कुछ कीजिए नहीं लोगों के लिए प्लीज कैसे हुई यह सब कहां जाए हम किसको बोले कौन है हमारा आपकी सिवाए फेक्टरी वालों ने एक धेला तक ने दिया घर में खाने को कुछ नहीं है मेरे बेटी का हाथ कट गया कुछ कीजिए मैं सब देखिए आप रुए मत सब ठीक हो जाएगा कि इसे स्कूल की हालत देखिए है यहां के बच्चों के पास किता बेने आप कि अब बच्चों के पास कितना दिकाथ के आफ्या जाख और जाए जाए कार आप अब जाए कुली क्या बाची यह सब्सक्राइब यह हम से बस्ती खाली करवारा है कर दो जब से आप में नहां रहते हैं वे टरेन वे. कि अगाउंट्स में गड़बर मार्केटिंग में खोट स्टॉक्स में हिरा फेरी इसका कोई जवाब है आप लोगं की पास मिस्वार्शा अगर मिस्स सहाय होते तो हम जवाब देते लेकिन आप लोग ने मेरे डैरी की शराफत का फाइदा उठाया है उन्हें आपको बराबर का हग दिया था क्योंकि उम्र के वज़े से वो काम का इतना बोजने उठा सके थे और आप लोगों ने उनकी विश्वास का खून किया हजारों फैक्टर की वरकर्स को गरीबी और तकलीफों में जोग दिया मैंने उनके घरों में अंधीरा देखा है भूग देखी है मिस वर्शा जितना हो सकता था उतना उन लोगों के लिए हम करते आएं उनकी मेहनत से जादा हमने उन्हें दिया है बिल्कुल उन लोगों को भी चादर के इसाब से अपने प्यार फिराने चाहिए ना अरे तरह मिलते ही तीन दिन में पेड डालते हैं सुस की बातों में अगर हम उन्हें नहीं निकालते तो वो हमें और हमारी स्वेक्टी को भी लुपेट डालते हैं अपने गुनाहों पर पर परदा डालने की कोशिश मत कीजिए में मिस्टर साहिए की बेटी जरूर मगर मिस्टर साहिए जैसी नहीं हूं मैं सच और जूर का फरक समझती हूं मिस्टर सेथी, मेरे डैडी ने अपने बुरी दिनों में आप लोगं को नहीं जोड़ा था बलके आप लोगं के चुड़ते ही, मेरे डैडी के पुरी दिन शुरू हो गए एक बुजर्ग आदमे को सहारा देने के बजाए, आपने उसे ही अपाहिच बना दिया जेंटलमेंट, अब मैं आप लोगं का और ज्यादा वक्त बरबाद में करूगी मैंने जिन फाइल्स और पेपर्स के लिए आप लोगं को कहा था, वो मुझे मिल जानी चाहिए अगर आपने दो दिन के अंदर अंदर ये सब कुछ क्लेरिफाइन नहीं किया, तो आप लोग आपने आपको जेल के सलाखों के पीछे पाएंगे और मैंने चाहते कि लोग ये कहें कि मिस्टर साहे की तीनों पार्टनर्स को जालसाजी के जुर्ण में गिरफतार किया गया है क्योंकि ये मेरे डैडी की इज़त का सवाल है तो डे जंटीमन कि अधार को अधार कि अधार को राच कुमार और वो भी अधार वाह क्या बात है तो फिर आगे हां मैं वैसे तुमने मुझे जेल भीजवाने का पूरा इंतजाम कर दिया था अच्छाए क्या किया वो गारी तुम्हे तुम्हें तुम्हेरे बाप और दी थी जो तुमने मुझसे कहा ले जाओ लेवड़ु को अधार ये और वो गाडी को ईपने मुझे बोलने का मॉट यूर कि बता दे joint कि वो गाड़ी मेरी नहीं है किसी और की है ए राग पटी नहीं बेटे तू जितना भोला बनता है ना उतना है नहीं तुमी से ठीक है मैंने एक से एक चोर लफंगे मवाली गुंडे देखे हैं अरे मैंने तो क्या आप लोगोंने भी देखे होंगे क्यों नहीं है ना लेकिन आपने से किसी ने ऐसा कोई फंटर देखा है जो लड़की पटाने के लिए चोरी की गाड़ी गिफ्ट में देजी इतनी बख्वास कर देखे मैडम मैं मामूली क्लाक का लड़का हूं और बेरोज़गार हूं नौकरी के लिए इदर उदर भठक रहा हूं अगर आप चाहें तो मैं आपको काफी पिला सकता हूं समझ गई ठीक है काफी ही पी लेते हैं चलिए अज़े अग्यू इसे क्या देख रही हूं सच्चाय की जीती जाकती तस्वीर को जो मेरे मन की गैराईयों तक उतर गई है तुमसे मिलकर आज मेरा ये भ्रहम तूट गया है आदमी के लिए दौलत ही सब कुछ नहीं होती रिष्टों को प्यार और विश्वास के धागों से बुना जाता है प्यार और विश्वास यही तो जिन्दीगी है मुद्व बाईयों आजयों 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 कि बादल कर जा विजली चमकी बादल कर जा विजली चमकी होने लगी बरसा करनी है जो हमको करने दे वो बादल कर जा विजली चमकी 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 बादल कर जा विज करनी है जो हम को करनी है जो हम को करने दे वो माद बदल गर जां विज्रीजब की फी रूर विज्री छती होनी लगी देखा कर दो कर दो तेरे भीगे बदन से हटती नहीं है मेरी आखे तेरे भीगे बदन से हटती नहीं है मेरी आखे तेरे भीगे बदन से हटती नहीं है मेरी आखे तेरे भीगे बदन से हटती नहीं है मेरी आखे तेरे भीगे बदन से हटती नहीं है मेरी आखे इन कर दोफ आती फ़िद्थाइब फादल गर्जा विजली चमकी फिरें जोने लगी बर्सात इन गर्जाब जेटीरी जंगी होने लगी वर्शात खुछ शार हाँ मेरे दिल पे फिर फिर मिथा मिथा जाओ मुझे पर नहीं है मेरा काबू जारा हो मेरी दिल मेरे धीरे धीरे मिठा मिठा जादू मुझे पर नहीं है मेरा काबू होश में अमना जवानी है यार से लिपठा पानी है मस्ती में हम दोनों रपस में नहीं है जजबा बादल गर्जा बिजली चमकी होने लगी बर्सा हाँ होने लगी बर्सा हाँ होने लगी बर्सा यह तो मिस्टर सहाई से दो कदम आगे निकली यह अकाउंट्स की करबार हम कहां से ठीक करवाएंगे मैं तुझे सोच रहा हूं कि जब इस इंसाफ की देवी को हमारे प्लैन के बाता चलेगा तब क्या होगा तब तुझे हमें ऐसा लपेटेगी सच्छाए तो उसे अपने बाप से विरासक में मिली हैं ताहे ने ता आपने जान देकर प्रिमत चुका दे अब इस वर्शा का क्या होगा जो कुछ भी करना है जल्दी करो अदर यह यह हमें पागल कर देगी मिस्टर सूद अभी आपने क्या का पागल कर देगी पागल क्या तुम भी वहीं सोच रहों जो मैं सोच रहों वर्शा की बीमारी मिस्टर सहाय से कुछ अलग है इसलिए उसका इलाज भी कुछ अलग होगा और वो इलाज मैं समझ रहा हूं सीथी आप लोग यह पहली है क्यों मुझा रहे हो आपको भी पता चल जाएगा मिस्टर सूद हम वर्शा की पहचान है एक नहीं दुनिया से कर कि कि अलग है पूपा इसलिए नहीं जली से डाकटर को अलोग बॉआ गाई डॉक्तर साब कि अग्टर केमिस्टर सूतर मिश्टर सेट अलो अब यह मेरे साथ अंदर आईये आप आपको शॉक टीटमेंट देना ही पड़ेगा आप समझे लीगा आप समझे लीगा आप सब्सक्राइब कपड़े पेंके पेशन दूनता है अजीब जगा है भाई यहां के दो डॉक्टर नहीं पागल था पागल ओहों आच्छा वो यह लोग सही वक्त पर आगे वरना यह तो मुझे शॉक देने वाला था यह डॉक्टर बाड़ी के बचा है कहां यह लो एक और पागल डॉक्टर आ रहा है अरे क्या बरोसा यह भी पागल हो सकता है अरे नहीं नहीं इसको तो नर्स ने गुड मॉनिंग का है वो सकता नर्स भी पागल हो है अलो जेंटल्मन आम डॉक्टर बाटिया यह तो परेशान हो गए आई एक बिजनस पार्टनर मिस्टर साहे की एक हाथसे में मौत हो गई मिस्टर साहे के एक लोथी बेटी है वरिशा जो अमेरिका में रहती है उन दिनों वो यहां चुटियों में आई हुई थी और यह हाथसा हो गया पेचारे अपने बाप से बहुत प्यार करती है माव की मौत का सत्मा बरदाश्ट नहीं कर सकी इन दिनों अजीब अजीब फरकते करने लगी है जैसे डॉक्टर वो अचानक फैक्टरी में आकर वर्कर उसको डांस करने के लिए कहती है और उस रोज उसने एक बेचारे बोड़े वर्कर को सर पर मार दिया वो हमें देखते के चिखती चिलाती है का इसके साथ भोगा किया दोके बास समझती है अब मुझे तो पागल समझती है यह खुद तोर पर करती है अलवेड़ती मुझे कहती है सुछ आपनी यह च्छाब आपने यह दोर दिया यह पोड़ दिया अजकर वो हम पर तरह-दरह की इल्जाम लग देखिए जब भी उने दौरा पड़े आप मुझे खबर कर दीजे मैं तुरंद देखने आऊंगा बहुत जल्द बहुत जल्द मैं आपको खबर कर दूगा अब यहां कब तक होते हैं अच्छ डॉक्टर जब भी उसे दौरा पड़ेगा हम आपको खबर कर देगा जलूर ना हो जो आप अगार केसी गाड़ी चलाते हो तो अगार्ड हो जाए लोग जाए अपना अपना काम कीजिये जाए है जो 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 समल के समल के यह आपका पेर? देश को देदी मैं मेजर था खुश्वन सिंग शर्मा लेकिन आज कल तो लोग मुझे खुस लंगड़ा कहकर बुलाते हैं देश के लिए लड़ते हुए मैंने अपने टांग कमा दी समाली मुझे पता है दो दिन बाद बेहोशी की हालत में मैं जवानों को मिला था मैं लापता हूं और मुझे खुजा जा रहा है यह खबर सिनकर मेरी मा स्वरगवासी हो गई मेरे पिताजी तो मेरे जन्म के पहले डाकू वकील सिंके हाथों मारे गए लेकिन मुझे देश ने क्या दिया मुझे कुछ नहीं हुआ बेटी मैं इतना जल्दी मरने वाला नहीं हूँ यह मेरी भांजी मधू बस यही एक जिम्मेदारी मेरी इकलोती बहन छोड़ गई है मुझे इसकी शादी इसकी शादी हो जाए तो मैं इस दुनिया को अन्विदा कह दूँ नहीं मौमा जे ऐसा मत कहिए आपके अलावा मेरा कौन है इस दुनिया में मैं मेजर सुकुण सिंग अपनी भांजी की शादी के लिए पच्छिव पच्छास हजार रुपे में नहीं जुटा सकता मानत है मुझे इतनी बड़ी कुर्बानी देने के बाद मेजर साथ मेजर साथ आप निराश मत हुए हिम्मत मत हारी आप रवर मेरा बैग दाना जरा जी मैड़ आप पैसन की फिकर मत कीजिए मैं आपकी मदद करूंगी आप जी हां आप इतनी बड़ी रखम देंगी ना जान ना पहचान तो क्या हुआ क्या हुआ इंसानित के नाते में आपके लिए इतना भी नहीं कर सकते ने ड्यारी कहा करते थे कि पैसे तो हर कोई कमा लेता है लेकिन जहीं इस्तमाल वही करता है जो अकल मंद हो यह लिजी दन्य है आपके डैडी को दन्य है आपको अच्छा ऐसे इंसान भी जिन्दा है इस दुनिया में पिफ्टी थाउजन रूपीज घाड़ी मेरकी वाड़ में तो नमस्ते मैडम ओ नमस्ते लाए हो यह लाग तुम्हारे बाबुजी के साथ जो कुछ हुआ उसका मुझे बहुत अफसुस है ये बात साफ जाहर हो चुकी है कि उन्हें बेवजा फैक्ट्री से निकाला गया है अगर वो चाहे तो उन्हें वापस फैक्ट्री में मैडम फिलाल तो हमें पैसों की बहुत सख सरूरत है मैंन बाबुजी के ट्रस्वंड वाले पैसे दिल्वा दीजे बस वो तो हो जाएगा लेकिन मैं जो तुम्हारे बाबुजी के बारे में कह रहे थी वो बीमारी के वज़े से वो काफी कमजोर हो चुके है इसलिए इस हालत में उनके लिए काम करना मुश्किल होगा जी हां तो पहले जाकर हमारे फैट्री के लॉयर मिस्ट सक्सेना से फंड की पेपर्स की बात कर लेना जी मैं उन पर साइन कर दूंगे वैसे मैंने फोन पर उनको सथ समझा दिया है जी बहर अच्छा है मैं पहले तुम्हें फंड की पैसे दिल्वा दूँ तो मैं अपने ब आपकी मशिन गंड ठीक है तो यह गन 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 ठीक चलती है वह क्या है कि मैं पहली बार इस बैंक से लेंदेन करने आया हूं अच्छा एक्स्क्यूज मीं प्लीज लोट सारा देखकर दीजेगा पचास अजार रुपए है ना इसलिए अरे मध्धू सारी नोटें सौसो की लेना है वह बात क्या है कि इतनी सारी सौसो की नोटें मैं जिंदगी में पहली बार देखूंगा आप अपना काम कीजिए भाई साब आप बता सकते हैं कि पचास अ आपका यह चैक कैंसल चुका है इस टॉप पैमेंट का आडर हो चुका हमें प्लीज आएं आपके पास पैसे नहीं है क्या मामा यह चैक कैंसल हो चुका है लेकिन कैंसल कैसे है क्यों क्यों कैंसल हुआ यह तो वर्षाजी से मिलकर ही पता चलेगा वर्षाजी चीटिंग चीटिंग करते हैं फोर टंटी वह भी हम जैसे ओनेस आजमी से चलो वर्षाजी के पास कम अजिए यह क्या करें नाना तब नाद दिम्याक्तो खराब नहीं हो किया यह क्या हुआ यह क्या करेंगा यह क्यों अब गड़ एक रख वागल पंक दोरा पड़ा है सुध साब आप समझ रहे हैं वर्शा पागल हो गई है मैं हो गई हुँ हो तो खेल नाइसा जी पागल हो गहीं तुकेश घ्रवन जी कर पागार करें उसराइसे लिए जाया में जोडशाज साफ़य करताई हाओ आपने मजी तुम्हां आपको is प्रशाइब तुम्हें क्या हो गई है तुम्हें पागल हो गई है यह आप देखिए दोने नहीं आते तुम पूझे तुम बोले डॉक्त आप कि लिए टिर्वा काना कर छुछ करो बेटीजाए पास करो बैटी बस में वारत अड़ी आप मेरी बात है आप !! विल्टी ने जो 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 गुझा उना इस पुझा पूल जो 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 जी जी दो अजुद आप लोगा जो जो जी आप दो जी आप लोगा दो जी आप मैं अज जी ने इस पुझाहाई साराइकार आगारा यह सब क्या है यह साइसाब की बेटी वर्षा पागल हो गई का डॉइस यह तो है मगर मामा कल ही तो यह चेक ऐसे कैसे हो सकता है वो सकता है वो गया देखो तब ही तो मैंने सोचा कि पचास हजार रूपे का चेक इसने एक जटके में कैसे दे दिया बात समझ में आ गई ना ना मामा मुझे तो कुछ नजर ही नहीं आता मेरी तो आखों के सामने अंधेरा चाया हुआ है जंदेगी में पहली बार पचास हजार रूपे का नुक्सान हुआ है माई आरा कि मेरी बात थाषर थाषर पार रूपे कैशुए प्राइब तोल बनीर ने मेरी बात कि रहें ने वहीं बात है जो बेंग आपने को जो बडियों नियुक नोड़ दो हो जुट वा जोड़ के लिए खिए लिए पुर्फ प्रेमुक्त ला जाएं टेसने घुटिछ वाओ आ विए चंव भास हुआ नहीं डिएज उट्रोट सफंट्र, हुट्रोप तोट्रोट में टें। अब ऐसा किजिए कुछ दिन रहे आराम कीजिए ट्रीटनेंट लीजिए नहीं ठीक लगा दो आपस बेज़ देंगे यहां जबरदस्ति आपको थोड़ी रोकेंगे इन वो लोग में जी बुशे बगरी राव बुश्च्छे अबाख लजँ प्वआ यहाल्टने यहां तेड़ाव देखिए मैं अभी आपको उससे नहीं मिला सकता ऐसा कोई भी चेरा जिसे वो पहचानती है देखते ही चीकती चिलाती है ऐसे हालात में उनको नर्मल करना हमर ले बहुत मुश्किल हो जाता है जाएए भाए पेस्ट के पार जाहीए यह सकता हूं अब किसी की परेशानी नहीं समझते है ड़क्र साब अगर इन पेपर्स साइंड नहीं हुए तो मेरे पिता जी के हालत बहुत खराब है हमें पैसों की सख सरूत है प्लीज दॉक्टर साब आप ऐसे नहीं मानेंगे जनारदन शंकर प्लीज मुझे एक बार मिली दीज़े जाओ इसे हाथ मत लगाना ठीक है डॉक्टर साब मैं स्पेशल प्रमिशन लेकर रहूँगा कि वकील से मुलाकात होई अब जी इसमत हुमारे साथ अजीब खेल खेल रही है क्यों बात क्या है और शाजी को अगल खाने में डाल लिया गया है ये कैसे हो सकता है अभी कली तो वहां से मिलके गई थी फिर एक तिन में कि पता नहीं क्या बात है मुझे तों से मिलने नहीं दिया गया यह भी इनी तीनों की गंदी चाल हो सकती है कि अ का अ कर दो, कर दोilled कर दो inext जो झो टो ही झो कर दो तुन कर दो, थे किन दर कर दो जो specifications क्या बात है कमाल है भर्शा सहाय पागल खाने में और मिस्टर सहाय उपर लेकिन यार आज मिस्टर सहाय की बहुत याद आ रही है अगर वो होते तो देखते कि हमने कारोबार में कितनी तरक्की की है तीन तीन शिफ्ट में काम चल रहा है दमागा मचा रखा है हमारे टॉनिक प्लस ने किसने ओर्डर आ रहे है टॉनिक प्लस टॉनिक प्लस टॉनिक प्लस तॉनिक प्लस बेजर असाय महने से पहले उसे पता भी नहीं चला कि हम कब से टॉनिक के अंदर गर्द मिलाए करते थे देवा कूब ऐसे ही माना गया से थे और कुमाल की बाद तो यह है कि आज कल के बच्चे अपनी माहों की दूद की बजाए हमारा टॉनिक प्लस पीना ज्यादा बसंद करते अब बढ़ा यह दॉक्तर भाटिया आप भी हमारी में बेवल में चरीक हो जाए दॉक्तर भाटिया नहीं पार्टनर भाटिया आज से मैं अधि साहा इंडस्रीज का पार्टनर बन गया हूं मजाग तो आप तिनों मिलकर मेरे साथ कर रहे थे मैं तो तब ही समझ गया था जब आप मिस वर्शा का केस मेरे पास लेकर आए थे कितनी खूबसूरती से कितनी सफाई से उसे फसाने के लिए आप लोगों ने जाल बिछाया है एक अच्छी खासी फड़ी लिखी और समझदार औरत का इलाज तो तब ही होता है ना जब उसको कोई मर्ज हो क्या समझे सूज साथ का मझ गया डॉक्टटर बाटिया अब उससे पागल बनाने की जा किमत नेंगे कि क्या करोड खाँ एक करोड फिट परहेड एक करोड कि जैंग जैसंए आप तीनों के लिए मुझे उसे पागल करार देना है और यह इतना असान नहीं इसलिए आप तीनों के तरफ से एक एक करोड वरना आपका यह राज जाहिर करने में मुझे कि इतना वक्त लगेगा क्यों राना साथ दॉक्तर भाटिया है हमें तुम्हारा यह सौदा मंजूर है तो मिलाइए हाथ तो कुछी दिनों में आप लोगों को यह खुश खबरी मिल जाएगी कि मैं सवर्शा सच मुझ पागल हो गई है इससे बड़ी खबर और नहीं हो सकते की मिलाँ कि एrustव की मिलाँ की मिलाँ ले जाओ इसे यह राकोट का स्पेशल ओडर अब तो आप मुझे मिलने देंगे अहां क्यों नहीं कानून का कागज नहीं कानून का आदमी भी साथ लाये हो अब तो मिलाना ही पड़ेगा अब आप लोग मिल सकते हैं बाबो यह सर सहाब को बीज नमबर से मिला दो आई यह सर थैंक यू डोक्टर थैंक यू वल्कम चलिए अब कर दो डूए यह रही प्रसा जी मैं राजा जंदर प्रकाष्टी पिपाझ एक लड़का में श्कूरों आपने मुझे घर देखे वर्षा जी मैं इंस्पेक्टर साब को भी साथ लाया हूँ आप इने बताई है कि आपकी इहारत उनी लोगों ने किया कुछ कही है ना वर्षा जी कुछ बोलिये आपकी बताई है प्रशाजी आप तो शुबर नहीं करना उसका बच्चा अभी अभी सोया है जब जाएगा ना तो बहुत मारेगा तुमको मायों हो मारता है ये देखो मारता है वो मारता है कारता है मारता है करिछ उदक हुद करें भूल कोु किने अव़ frenेङ, करें इब भूल करें ह। हुवदार कि कि अे इते हैघ कि लोगर्तClass 2 सा, इंक मान Wooji कि अब लो बताओ कि यह चाहते हो तुम साहई केस के बारे में कुछ ऐसी बाते बता चली है जिन से लगता है कि उनका एक्सिडन नहीं हुआ बलकि उनको मारा गया मिस्टर शर्वा इस केस को लेकर आप मुझसे पहले भी बात कर चुके हैं आप इसे खामखा नमबा कर रहे हैं यह केस बहुत पहले ही खतम हो चुका है सब्सक्राइब पागल खाने में डाल दिया गया है मिस्टर साही की मौत पर उसके बाद वर्चा के साथ यह सब मुझे तो लगता है कि मिस्टर साय के बिजनस पार्टनर्स नहीं यह सो मैं राना सूध और सेथी साही के के बिजनेस पार्टनर्स एसे लोगों से भीड़ेंगे आप आप जानते उनकी पहुंच कहां तक है अपने करियर का सोचे करियर का क्या आप बिवजा उलाच रहें इस केस में कोई दम नहीं है आप एक काम कीजिए यह फाइल आप आप आई जी साथ तक पहुंचा दीजिए लीजिए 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 ना किया यह सब किया है अपने देश के प्रिये नेता का सही नाम ले मैं आनंद लपक पड़े नहीं हूं मैं आनंद लगबड़े हूं लगने और पड़ने इन दो शब्दो के मिश्रुब से जो बनता है वो है आनंद लगबड़े लगब बढ़े लगबड़े हूं इतना विशाल जन समूह देखकर, कितनी भीर देखकर मैं बहुत पुरसन हूँ मेरे नेत्रों से गंगा जमना की धाराएं फूट फूट कर पहरी कली है और मुझे विश्वास हो गया है आप लोगों के मन में मेरे प्रती कितना सम्मान है अपनी भावनाओं को बड़ा बिकत प्रशन है आप लोगों का मेरे प्रती प्रेम देखकर, मेरे आखों से गंगा जमना की धाराएं फूट कैसा लगा? अबन का साउंड सिस्ट्म कैसा लगा? मासूम साउंड सिस्ट्म साउंड वाले मासूम भाई तया चन्द जंता तक अपनी आवाद पहुचाने के लिए मुझे तुम्हारे इस चुच्चे माइक्रोफोन की आवशकता नहीं है अब तो बहुत के बहुत नज्दीक है ना मिस्दवन आप कहेंगी तो बहुत असर होगा पेरे बहुत पर क्या बोलने तेरे बॉस को वही तीन हजार साथ सो चालिस्ट आइम दस्टन आप मूर्ती सागर बोर्ड मैजलिस्ट इमानदारी मेरी जगों में दोड़ती है मेरीएए ज्पर पर बढommen wePM जाए माता दीजलमा दीज माता दीज ज्युक्त पर कंदे नो चिश्री एक सो आज को आशन पे रखो प्रिसलमा यह आदिए! यह आदिए! यह आदिए! मिंत्सचों प्रभ्त violence जह ओちら वा further आदिए! 18 elites आदिए! तॉनिक प्लस जने बच्चों से प्यार है उन्हें टॉनिक प्लस से प्यार है बच्चों की असली सहथ के लिए लीजिए टॉनिक प्लस क्या धूम बचा रखिये हमारे इस प्रॉड़क्ट ने राना साब तरफ यही नहीं से इस बार चिल्डर्ण से में जो सेमिनर होने वाला है उसमें हेल्थ मिनिस्टर जी खुद आएंगे और टॉनिक प्लस की तारीफ करेंगे और साथ में गोल मैडल भी रहेंगे वेरी इस टूम गी दुब देहाँ क्यों से कवड़ई बच्त में अ छूम कापट है कि यह क्या किया तुमने तारे सर्टिफिकेस पहिंग दिये क्या करूं अब इनका बोज नहीं उठाय जाता मुझसे लेकिन राजा मुझे पढ़ाने के लिए बाबुजी ने दिन रात मेहनत की इस उमीद से कि मैं उनका सहरा बनोंगा अगर मैं आज भी बेकार घूम रहा हूं पोजो उन पर मधू अब बाबुजी का तक्लीफ भरा चाहरा नहीं देखा जाता मुझसे मुझसे नहीं देखा जाता मुझसे राजा नौकरी से हटाए जाने के बाद पहली बहुत तूट चुके हैं वो और उपर से मेरी बेकारी और बेहन की शादी की चिंता मधू मैं उनके आखों में बेबसी के आंसों देखता रहना हूं कुछ नहीं कर पाता है राजा उतको परेशान करने से क्या यह सब ठीक हो जाएगा नहीं नहीं राजा टीस कल रात सपने में एक लड़की आई थी कल रात सपने में एक लड़की आई थी कल रात सपने में एक लड़का आया था कल रात सपने में एक लड़का आया था कल रात सपने में एक लड़का रात सकते सिर रात सपने में एक लड़का रात सफने कि उसके सीने से रेशम का लागद पट्टा धलका प्यार का दर्द उठा मेरी धड़कन में हलका हलका कि उसके सीने से रेशम का लाल दुपट्टा धलका प्यार का दर्द उठा मेरी धड़कन में हलका हलका कैसे मुश्काया मुझे देखकर ले गया चुरा के मेरा दिल जिगल लगन लगा ली आरसी हारी में तो हारी दिल दार से उसके बिन मुझे को तो है अब कोई रंग ना कल रात सपने में एक लड़की आई थी कल रात सपने में एक लड़का आया था कल रात मैं एक लड़का येझे Prior तुम कितने नादान हो तुमने इतना भी ना जाना वो लड़का कोई और नहीं तुम हो जाने जाना तुम कितने नादान हो तुमने इतना भी ना जाना वो लड़का कोई और नहीं तुम हो जाने जाना रब मेरे रब क्या खूब है कितना हसी महभूब है चाहत है अर्मान है दिल बर है मेरी जान है दामत जो पकड़ा है छोड़ूगी कभी भी संगनो कल रात सपने में एक लड़की आई थी तुम जैसे घबराती हो वैसे घबराई थी कल रात सपने में एक लड़का आया था तुम जैसे शर्मोंचे हो तुम जैसे शर्माती हो वैसे शर्माया था कर दो भूल पर दो कि अधियों कि अधियों कि अधियों कि अधियों आधिया ना तेरी बटालियन क्या कर रही है कि अधियों कि अधियर ऐसमी कि अधिया कि अधियों कि Ac RAM कि अधियी बीज़ोटन प्रुन चल्गें लिसा लगाए लार है अार लो खार लार लोगाई लोगाई लार लोगार है लोगाई लुदार लेवार है। यह… हईरा〜 मैरे बाशी मेरी बचे को क्या हो गया इसा अलेल सी भाव से हागा इसा उन निवलत की भावब आप आप आफ आप मैं जर्मा बोल रहा है आप आप मैं फैक्टरी से हम बोलो शर्मा क्या बात है बहुत बड़ी गलती हो गई एक लिए इस की सारी प्रेश्ट मेरत और कानपूर में भी साथ बच्चों के मारे जानी की खबर मेरत बच्चों के मारे जानी की खबर थी तुम्हारे आस-पास कोई है तो नहीं कि मौके की निजाकत को समझों यहां लोग हमें लपेत्री में लगे हुए हैं तुम्हें फोन करें की सुझ रही हैं कान खूल कर सुन लो दो तीन दिन तक बिल्कुल फोन नहीं करने का समझे हैं कि आप इन टॉनी प्लस वालों को बन कर देना के इसी दवा बेशने वालों को इतने बच्चे मरें देखिए आप क्या हो रहा है आप पताल भरे के बरें पड़ें की तो कि आप लॉट को बस्चाइब तक्टर हस्मोग तो सिधी तरह से बयां दे गो के सरकारी को बन जाओ तश्वाय नें में पहले ही कैसे तो भूल ञाइए आ है पुलीस अच्छी तरह से जानती है डॉक्तर हस्मुक पटेल के टॉनिक प्लस का सारा कंसाइमन तुमारे पास आता है और ये सच मैं तुमारे मुझे उगलवाऊंगा इसकी बहुत तरीक है मेरे पास समझे तो अब ये नए लपेटो अब ये नए लपेटो अब वो इंस्पेक्टर का बच्चा हम सब भूखे शेर की तरह लबक बड़ेगा हमने इस इनस्पेक्टर हमारे लिए अभरा बन गया है किसका कुछ करना पड़ेगा नहीं उस खट्रे को दूर करने का वक्ता भी नहीं आया पुलीस से मजरुम करिश्टा भाग नाजुक होता है तिल्हालों सिंस्पेक्टर को भूजाओ जब से पहले हमें वो सबूत मिटाना है जिसकी वजह से हम फस सकते हैं इंस्पेक्टर की वर्दी पहन कर टैश और जोज दिखाने का मतलब है अपनी नौकरी से हाथ धोना समझे आप सिर पटेल को इंटेल करते वक्त मैंने इस बात का पूरा खैल रखा था कि उसे इसी तरह का नुकसान न पहुंचे यह रही पटेल की पूस्पॉटम रिपोर्ट सिर मैं आप से कहा रहा हूं कि पटेल सिर्फ बेहोश था बस यह रहा तुम्हारा सस्पेंचन ओर्डर एकिट सब आइम सौरी शर्मा आइम स्वरी शर्मा मैं कुछ नहीं कर सकता यह ओडर उपर से आया है कि आपका बोजगंदे पे ढोना और किसी के बस के बात नहीं होती है दॉक्टर हस्मुक जैसे भले लोग भी जैंज दुनिया में लपेटो और थोड़ा लपेटो अरे भाई लपेटो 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 चलो अच्छा हुआ हमने पुलीस को परिशानी से बचा दिया अगर हस्मुक जिंदा होता तो पुलीस को काम करना पड़ता कि में तो यह सुच रहा हूँ जब अपर जा कर मिलेगी और उसे बताएंगी कि हमने उसका सारा कारो बारल लपेट लिया है तो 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 क्या होगा तो क्या होगा क्या है क्या हुआ क्या है झाल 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 झाल